ये जो गला घोंटने की लोकतंत्र की आप पूरा देश जो देख रहे हैं, ये गुजरात में यही मोदी जी जब चीफ मिनिस्टर थे, मैं लीडर ऑफ ऑपोजिशन था, हम वहाँ के बिल्कुल विटनेस रहे हैं। इसी तरह से लोकतंत्र का गला घोंटा जाता था। आज जो गुजरात जहाँ से first speaker of Lok Sabha Mavalankar ji आते थे, उस मावलंकर जी ने खुद अपने पैसे दिए और उसके बाद हर सरकार फंड देती थी और मावलंकर ब्यूरो चलता था विधायकों मंत्रियों की ट्रेनिंग का। मोदी जी बने मुख्यमंत्री, उस मावलंकर ब्यूरो को खत्म कर दिया, लोकतंत्र की ट्रेनिंग का गला घोंट दिया। और आज आप देखें तो आंदोलन करना वो संवैधानिक अधिकार है, फिर भी वहां पे वो आंदोलन जीवी वर्ड ला के लोगों को मजाक बना रहे थे। लोकतंत्र में जुमला देना वो जायज नहीं है। और इस देश के आज के गृह मंत्री ने खुद किया कि चुनाव के वक्त हम कहते हैं ना, वो करना थोड़ा ही होता है, वो तो जुमले होते हैं। वो बात हम उनको सुनाते हैं। आज आप आज़ादी आने से आज तक में किसी भी असेंबली ने या लोकसभा या राज्यसभा के हमारे जो अनपार्लियामेंट्री वर्ड्स में जुमलेजीवी, जुमलेबाज, वो कभी भी अनपार्लियामेंट्री नहीं हुआ है। भ्रष्ट कभी भी अनपार्लियामेंट्री नहीं हुआ है। आप झूठ बोल रहे हो, आप नौटंकी कर रहे हो बार बार। जब यही लोग ऑपोजिशन में थे, भारतीय जनता पार्टी, Congress की सरकार थी, ये सारे लफ्ज हमारे खिलाफ यूज होते थे, तब देश की पार्लियामेंट्री प्रोसीजर या संसदीय लफ्ज में, अनपार्लियामेंट्री वर्ड में ये कोई लफ्ज नहीं लगता था इनको। ये गुजरात में भी जब हमने वाइब्रेंट गुजरात के नाम पे करोड़ों रुपया का भ्रष्टाचार हो रहा था और विधानसभा में एज ए ऑपोजिशन जब हमने कहा कि किसके साथ आपकी क्या भागीदारी है, आपकी क्या पार्टनरशिप है कि आप ये कर रहे हो, उसका पूरा तथ्य लगाया, तो गुजरात में कह दिया कि भागीदारी माने पार्टनरशिप, वो भी अनपार्लियामेंट्री वर्ड हो गया। माने आप आपकी किसी की अगर मिली भगत करके कर रहे हो, उसके डॉक्यूमेंट्स हम दे रहे हैं, बोले ये नहीं बोल सकते हो। तो मैं मानता हूं कि देश के इतिहास में काली स्याही से देश के लोकतंत्र के इतिहास में ये टेन्योर जो है आज का भाजपा का, उसको लिखा जाएगा। मैं तो अनुरोध करता हूं राज्यसभा के हमारे चेयरमैन साहब को और लोकसभा के स्पीकर साहब को कि आपकी प्रीमाइसिस है या आपका अधिकार है। गुजरात में भी इस अधिकार का हनन हुआ था। आप हमारे मेंबर्स के हितों के रक्षक हो, क्यों ये सब हो रहा है आपको भी सोचना होगा। अनपार्लियामेंट्री वर्ड के लिए आज तक का इतिहास में कभी भी जो लफ्ज नहीं आ सकते थे वो डाल के ये देश में जिस तरह से गुंडागिर्दी कर रहे हैं, जिस तरह से भ्रष्ट होके लूट रहे हैं,
अनपार्लियामेंट्री शब्द इस्तेमाल कर रहे हो।
हाँ ये ये कर रहे हैं ये, और मैं पार्लियामेंट से बाहर मेरे बोलने का अधिकार वो नहीं छीन सकते हैं। और यही हाउस के अंदर हम हमें पार्लियामेंट्री लैंग्वेज में जब कहते हैं, वो आज तक जायज़ था, हम कहते थे। आज उन लफ्ज़ों को भी बंद करना इस देश के लोकतंत्र का अपमान है। हम एक जिम्मेवार प्रिंसिपल ऑपोजिशन के नाते कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी जी के नेतृत्व में जो मीटिंग हुई है उसमें तय हुआ है कि जो जनता के अहम मुद्दे हैं इनको हम हाउस के अंदर लोकतांत्रिक तरीके से उठाएंगे। सरकार को इन मुद्दों पे चर्चा देनी चाहिए अगर सरकार के दिल में चोर नहीं बैठा है तो। अगर उनके दिल में चोर नहीं बैठा है तो गैस के दाम पे चर्चा करें, अग्निपथ पे चर्चा करें, चाइना हमारी सरहद में घुस गया है, उनका एमपी कहता है, ट्वीट करता है, उसके ऊपर चर्चा करें, पंजाब के हालात बिगड़े हो या जहां हुए हैं उन सब पे चर्चा करें, यही हमारी मांग होगी। आज हमने और लाइक माइंडेड पार्टी के साथ भी हम बात करके एक फ्लोर मैनेजमेंट करके आवाम के इश्यूज़ को उठाएंगे।
सबसे पहले अभी भी हमें ये जानकारी नहीं है कि सरकार की तरफ से कौन सा विधायक या मुद्दा सदन में चर्चा करने के लिए ला जा रहे हैं, ये हमारे सामने अभी उतना ज़्यादा खुलासा नहीं है। तो सरकार की अपने कितने बिजनेस सदन में लाना चाहता है उसके ऊपर निर्भर करेगा कि हमारी तरफ से और कौन-कौन सा मुद्दा हम उठाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि सरकार की बिजनेस और हमारी मुद्दा दोनों मिलके ही सदन चलते हैं। मुद्दा की कोई कमी नहीं है जब तक हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी है तो मुद्दा की कभी कमी नहीं हो सकता। अनेक मुद्दा होने का अभी संभावना है, क्योंकि मोदी जी है तो मुद्दा भी मुमकिन है, एक नहीं अनेक मुद्दा मुमकिन है। तो लेकिन, लेकिन हमारे तकलीफ ये है कि कितने मुद्दा हमारी तरफ से उठाने की सदन के अंदर हमें इजाज़त मिलेगा या नहीं, सबसे ये हमारे सामने अभी सबसे बड़ा चुनौतियां है। क्योंकि जिधर से जाइए, पंजाब से लेके नॉर्थ ईस्ट से लेके कहीं बाढ़, कहीं तनाव, कहीं श्रीलंकन इशू, कभी चाइनीज इशू, सारे हमारे देश में अभी चारों तरफ मुद्दा ही मुद्दा है। चाहे आर्थिक हालात को देखिए, आर्थिक हालात सिकुड़ते जा रहे हैं और सबसे खास हमारे सांप्रदायिक तनाव, सोशल टेंशन, वो भी बढ़ते जा रहे हैं। ये देश के लिए बड़ा हानिकारी होगा। एक तरफ मतलब सर से मतलब तन से सर जुदा करने की और साथ साथ मुसलमान समाज को ख़त्म करने की, ये दोनों तरफ से ये जो नज़ारा हमारे देश के सामने आज आ रहे हैं, ये हम सब चिंतित चिंतित है। क्योंकि हिंदुस्तान एक बड़ा देश है, ये देश को और सशक्त करने के लिए सोशल स्टेबिलिटी चाहिए, समाज में शांति के माहौल कायम होना चाहिए। इसके लिए सदन के अंदर भी हम सरकार से ये बात रखने के लिए मांग करूंगा कि सरकार इसमें क्या सोच रही है। एक तो कॉम्युनलाइजेशन ऑफ सोसाइटी हो रहे हैं, हमारे आर्थिक हालात बिगड़ते जा रहे हैं, रोज़ाना रोज़मर्रा चीज़ों की जो दाम होता है काफ़ी उसका इजाफा हो रहे हैं, तो हम किधर जाएंगे? अंदर बाहर चारों तरफ हमारी ये जो तकलीफ ये बढ़ते जा रहे हैं। तो देखते हैं हम हम चाहते हैं कि सदन सही ढंग से चले, सदन में ज़्यादा से ज़्यादा कामकाज हो और ये कामकाज में हम भी शिरकत लेना चाहते हैं। जितना सदन के अंदर हमें मौका मिलना चाहिए, जैसे कि हमारे जीरो आवर है, क्वेश्चन आवर है, कॉलिंग अटेंशन है, प्राइवेट मेंबर है, जो जो है आप सब जानते हैं, सदन में आप लोगों को ज़्यादा जानकारी भी है। ये सारे जो हमारे उपाय है, हमारे पास जो जितना औजार है, सबको हम इस्तेमाल करते हुए हमारा आम लोगों की बात रखने का कोशिश करूंगा। हमारे मुद्दे एक है कि हिंदुस्तान के आम लोग परेशान हैं, हिंदुस्तान के आम लोग तकलीफ में हैं, हिंदुस्तान में बेरोजगार की इजाफा हो रहे हैं धड़ल्ले से, तो लोगों की तकलीफ उठाना और ये तकलीफ को सुलझाने के लिए सरकार की क्या राय है, ये सरकार की राय मालूमात करना, ये सदन में हमारा काम बनते हैं, फर्ज बनता है, वो काम हम करते रहेंगे। वो भी हम शांतिपूर्ण ढंग से करना चाहते हैं। सदन ढंग से चले, सारे चर्चा हो, हमारे भी बात रखने का मौका दिया जाए, सरकार भी अपने बात रखे, ये हम चाहते हैं।